नमस्कार, आज हम बात करेंगे दुनिया भर की। दुनिया भर में ख़ास तौर से आज हमारे साथ बात करने के लिए प्रबीर पुरकायस्थ हैं, जो एडिटर-इन-चीफ हैं न्यूज़क्लिक के, कि देश दुनिया में किस तरह से राजनीतिक समीकरण बदल रहे हैं, किस तरह से अमेरिका, European Union, नाटो, बाकी और देशों के बीच जो प्रेम भरे रिश्ते दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह से हाथ मिलाए जा रहे हैं उन देशों के बीच जहाँ पे अभी बहुत दूरियाँ थीं, क्या असली में वे हाथ और दिल मिल रहे हैं या इनके पीछे की राजनीति किस तरह की है। आ, सबसे पहले हमें बताइए कि ईरान बहुत चर्चा में है और ईरान को लेकर जिस तरह की बातें चल रही थीं, जिस तरह से वहाँ पर सत्ता में तब्दीली की ख्वाहिश पश्चिमी देश रखते थे लंबे समय से, आप कैसे देख रहे हैं कि ईरान को लेकर जिस तरह से जो डेवलपमेंट्स हैं, ख़ास तौर से अमेरिका के जिस तरह से हित जुड़े हुए हैं, बाकी देशों में जिस तरह से नज़र है, आपको जो ईरान का डेवलपमेंट है, वहाँ पे जो चेंज आया है, सत्ता में जो चेंज आया है, वह कैसे दिखाई देता है आपको?
देखिए, अमेरिका का तो सालों से, दशकों से ये ख्वाहिश है कि वहाँ पर एक रेजीम चेंज करें और जो वहाँ पर 40 साल से उनकी जो वहाँ चल रही है, जिसमें ख़ास तौर से एक धर्मीय आधार भी देश का है, उसको हटा के एक प्रो वेस्टर्न मुल्क जैसे शाह ईरान के वक्त पे था वैसे बनाया जाए। तो वो जो रास्ता वो अपना रहे हैं कि ईरान को आइसोलेट करेंगे, प्रेशर डालेंगे, इकोनॉमिक सैंक्शंस करेंगे, धमकियां देंगे और हो सकता हमले भी करेंगे, इससे ईरान की ये ढांचा बदल जाएगी। इसकी ये सफलता आज तक नहीं मिली उनको और न मिलने की संभावना है, क्योंकि हम जानते हैं सैंक्शन से जो मुल्क में जो सत्ता में रहते हैं उनकी पोजीशन ज़्यादा मजबूत होती है। क्योंकि
मैं आपका कहना है कि बाहरी दबाव ज़्यादा आता है तो जो भीतर का शासक है उसकी लोकप्रियता बढ़ती है या उसकी ग्रिप बढ़ती है?
लोकप्रियता बढ़ती है ये तो हम नहीं कह सकते हैं, पर लोगों को लगता है कि ये गलत हो रहा है और वो एक तरह से अपने सत्ता के पीछे वो खड़े होते हैं कि उनको लगता है कि ख़ास तौर से साम्राज्यवादी ताकत जो अमेरिका को जानते हैं, शाह ईरान को जो ये समर्थन उनका था उसको सबको मालूम है, तो इसीलिए वो चित्र लोगों के दिमाग से गया नहीं है। इसीलिए इस तरह से अमरीकी के पीछे उनका लामबंद होने का संभावना नहीं है। और दूसरी बात जो होता है कि सत्ता के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हैं लोग, क्योंकि जब इस तरह के सैंक्शंस होते हैं तो चाहे खाने का हो, पैसे का हो, इस सब के लिए सत्ता पर ज़्यादा डिपेंडेंस होता है। ये भी एक वजह होते हैं। मुख्यतः बाहर से एक देश के अंदर की जो तब्दीलियाँ है उसको बदलना मेरे ख्याल से संभव नहीं होता। जहाँ जहाँ पर कोशिश है उल्टा असर ही पड़ा।
और ये सैंक्शंस हैं जिस तरह से लगाए भी जा रहे हैं, मतलब एक्ट ऑफ वॉर के तौर पर इनको देखा जाता रहा है, इनके बारे में बहुत सी चीज़ें चलती रही हैं, लेकिन ये निर्बाध ढंग से चलते हैं। मतलब पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं कि इस तरह के सैंक्शंस पे कोई हंगामा भी अंतर्राष्ट्रीय फलक पे उठता नहीं। इसकी क्या वजह लगती है आपको?
देखिए, एक तो आपने जो कहा बिल्कुल सही बात है कि ये सैंक्शंस, इकोनॉमिक सैंक्शंस, ये एक्ट ऑफ वॉर है एक हिसाब से, जंग की एक पहलू है।
जंग का एक पहलू है जी।
हाँ, तो ये तो अंतर्राष्ट्रीय कानून इस पे इसके बारे में साफ है, पर सवाल यह है कि इस तरह के सैंक्शन लगाने का अधिकार किसका है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर? लीगली सिर्फ Security Council of United Nations का है। अमेरिका एक तरफा सैंक्शंस क्यों लगा पाता है? क्योंकि फाइनेंशियल जो सिस्टम है उसके गिरफ्त में है वो अभी भी। तो ईरान, रशिया, चीन, ये सब अभी आपस में जो आपकी उनकी लेन देन होती है धीरे धीरे डॉलर से हट रहे हैं, तो ये धीरे धीरे कम होता जाएगा। पर इस वक्त भी फाइनेंशियल सिस्टम जो है सिर्फ उनके कब्ज़े में नहीं है। अगर आप देखें जो ट्रेड, इंटरनेशनल ट्रेड या आपका लेन देन होता है उसका 90% अभी भी डॉलर डिनोमिनेटेड होता है, वहाँ उसकी ताकत है। तो ये एक तो लंबे अरसे की बात है क्या ये धीरे धीरे कम हो गए नहीं, जिस तरह से देश चल रहे हैं, देशें चल रहे हैं, शायद धीरे धीरे ये कम होता जाएगा, पर इस वक्त भी काफ़ी मजबूत है। तो ये तो इलीगल सैंक्शंस आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सही है, पर इसके खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए दूसरे मुल्कों को तैयार होना चाहिए, वो तैयार इस वक्त नहीं है। ख़ास तौर से वेस्टर्न यूरोप जो कि नेटो के पार्टनर हैं, जी सेवन में हाजिर है, तो उनके जो रोल रहा है इसमें काफ़ी क्या कहेंगे कायरता की पूर्व रोल रही है कि वो अमेरिका के खिलाफ बोलने के लिए तैयार नहीं है। पीछे आवाज़ थोड़ी सी उठाते हैं पर ज़्यादा इसके बारे में उसको सामना करने की हिम्मत वो अभी तक दिखाए नहीं।
ईरान में जो सत्ता में तब्दीली आई है, ये कैसे आप देखते हैं, ये किसके लिए लाभप्रद है? क्योंकि अब जो बताया जा रहा है कि ये ज़्यादा कट्टरपंथी चेंज है, परिवर्तन जो सत्ता में आया है, जो लीडर हैं उनको लेकर भी अलग-अलग ढंग की बातें रही हैं, जिस तरह से वो सपोर्ट करते रहे सीरिया में उन समूहों को, कुर्दिश समूहों को, जो अमेरिका जिनको फंड करा था उन पे हमला कराना या उनको दबाने का काम इस नेतृत्व ने किया।
देखिए, ईरान की सत्ता में चाहे प्रेसिडेंट जो भी है, उनकी ब्रॉड जो पोजीशंस है उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो अमेरिका के साथ जो आपकी सैंक्शंस की रजीम है, जो जे की जो बात चल रही न्यूक्लियर एग्रीमेंट जिससे अमेरिका ट्रंप हट गए थे, फिर वो वापस आना चाहते हैं, उसके पोजीशंस में ईरान में कोई रद्दोबदल नहीं होने वाला है, वो साफ है, वो उनकी राष्ट्रीय स्तर पे निर्धारित हो चुकी है। अंद अंदरूनी क्या चीज़ें हैं, क्या इसमें रिलैक्सेशन होगा, जो धर्मीय कट्टरपंथी बात जब कर रहे हैं तो उसमें देखना पड़ेगा। पर इस चुनाव में करप्शन भी एक सवाल था, उसमें रईसी किस ढंग से पेश आते देखना पड़ेगा। मैं सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय बात करना चाहूँगा और इस पर ख़ास तौर से क्योंकि कल अमेरिका ने उनका कुछ डोमेन्स भी सीज कर लिया है, ठीक है, तो इन सब को देखते हुए एक बात हमें नज़र आ लगता है कि न्यूक्लियर एग्रीमेंट अगर फिर फिर वापस आ जाता है तो अमेरिका का सैंक्शंस का रजीम में कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो चलता रहेगा। तो एक इसीलिए इनका
मतलब ट्रंप के बाद बिडेन आने से उसमें कोई तब्दीली नहीं आई,
उसमें तब्दीली नहीं होगा। इतना ही हुआ है कि न्यूक्लियर एग्रीमेंट के जो ट्रंप बाहर चले गए थे, जिसके वजह से ईरान फिर अपना यूरेनियम एनरिचमेंट शुरू किया था, सेंट्रीफ्यूजेस चलाना शुरू किया, एनरिचमेंट शुरू किया, तो वो चीज़ें रोक सकती है और ईरान उसको रोकने के लिए तैयार है, बशर्ते उनकी जो फाइनेंशियल सैंक्शंस जो उनको रिलैक्सेशन दिया गया था उस एग्रीमेंट के तहत, वो चीज़ें फिर वापस दी जाए उनको।
जिससे ट्रंप बाहर चले गए थे,
इसीलिए इसका मतलब नहीं कि पूरा सैंक्शंस हट जाएगा। जो जेसीपीओए के एग्रीमेंट के तहत जो सैंक्शंस हटाए गए थे, जो पैसे उनको मिलना था, अगर उतना तक आ जाते हैं तो न्यूक्लियर एग्रीमेंट शायद वो वापस उसमें ईरान जाएंगे। पर अमेरिका के एक शर्त अब निकल के आ रहा है कि एग्रीमेंट में हम वापस आएंगे, पर आप ये बातें कंटिन्यू करें कि मिसाइल्स का आप कम कर देंगे, आप दूसरे मुल्कों के साथ आपका संबंध क्या होगा, आप हिजबुल्लाह का समर्थन नहीं करेंगे, तो ये चीज़ों पे ईरान मानने वाला नहीं है। तो मुझे एक चीज़ लगता है कि अमेरिका के जो दबाव वेस्ट एशिया में था वो धीरे धीरे कम हो रहा है और ये चीज़ें
लेकिन डोमेन सीज करना,
डोमेन्स है कि आप डॉट जैसे न्यूज़ क्लिक डॉट इन है तो वहाँ पर प्रेस टीवी डॉट कॉम और dot org dot com dot net था, तो ये डोमेन सीज कर लिया। मेरे ख्याल से बत्तीस तैंतीस इस तरह के कुछ तीस के ऊपर कुछ डोमेन्स ने उन्होंने इस तरह से सीज किया है। तो ये पहली बार हम देख रहे हैं कि इस तरह के डोमेन अमेरिका सीज कर रहा है, जब्त कर रहा है।
इसका इसका मतलब क्या हुआ एक आम पाठक, आम दर्शक के लिए?
मत वो देख नहीं पाएगा।
इससे क्या
प्रेस टीवी डॉट कॉम जो देखता था वो ब्लॉक्ड है।
नहीं तो उससे अमेरिका को दिक्कत थी।
अमेरिका को कहना था कि ये गलत चीज़ें फैला रहे हैं, अमेरिकी की जो राय है उससे सहमत नहीं है प्रेस टीवी की राय, तो ये जो है गलत है। कानूनी तौर पे dot com, dot net, dot org ऐसे डोमेन्स अमेरिका के कानून के तहत आता है, dot I R, dot in ऐसे डोमेन्स नहीं आता।
पर लोग समझते हैं dot com dot net universal है, तो इसीलिए बहुत सारे लोग dot com dot net domain रखते हैं, पर लीगली उस पर अमेरिका कब्जा करने के कब्जा करना आसान हो जाता है क्योंकि वो अमेरिकन लॉ के तहत आ जाता है।
अमेरिका का कब्जा, अम,
और अमेरिकन लॉ आप जानते ही हैं, बहुत सारी चीज़ों में जो अमेरिका राष्ट्र जो चाहता है उसका लॉ भी वही चाहता है, तो ये एक परेशानी वहाँ पर है।
क्योंकि इसे लोग कह रहे हैं कि अमेरिका बहुत परेशान था कि जिस तरह से खबरें आ रही थीं, जिस तरह से, लेकिन क्या ये इतना बड़ा चीज़ थी कि जब एक तरफ आप वार्ता कर रहे हैं, एक तरफ दूसरे ढंग का एक माहौल बिडन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें मीडिया के और वो भी जो उनका बहुत बड़ा, जिसका सबसे बड़ा प्रचार प्रसार है ईरान में, उस समूह का, उसके ऊपर सीधे सीधे उसे सीज करना, तो ये दूसरे ढंग का संदेश भी देता है।
हाँ, वही मैंने कहा कि चाहे न्यूक्लियर एग्रीमेंट पे वापस आ जाए, अमेरिका का जो ईरान को आइसोलेट करना, एक कोने में रखना, वेस्ट एशिया में प्ले नहीं करने देना, ये चीज़ें बरकरार रही।
लेकिन वहीं पर हमें दिखाई देता है कि बिडन जाते हैं, तुर्की के राष्ट्रपति से मुलाकात होती है, तो मतलब बड़ी अजीबो-गरीब चीज़ें हैं जो बहुत, और बहुत ही जो मुलाकात और जो फ़ोटोज़ और वीडियोज़ आए हैं वो बिल्कुल ही प्रफुल्लित चेहरे हैं, हाथ ऐसे ऐसे मिलाए जा रहे हैं। ये क्या मतलब चल क्या रहा है ये?
देखिए, टर्की नेटो में सबसे दूसरा नंबर का स्थान लेता है आर्म्ड फोर्सेस के नंबर्स में। तो टर्की नेटो में एक बहुत बड़ा प्लेयर है। खास तौर से अगर आप सेंट्रल एशिया की मानचित्र देखें तो टर्की उसमें प्लेयर है, ठीक है ना। टर्की मेडिटेरेनियन समुद्र में भी प्लेयर है, ठीक है ना। पर वहाँ पर ग्रीस और फ्रांस और दूसरे नेटो मुल्कों से झगड़ा है, कौन उसका इकोनॉमिक संपद जो आपके समुद्र में है उसका कब्जा किस किसका होगा, ये लेके झगड़ा है। पर जब सेंट्रल एशिया आता है तब टर्की का अहमियत हो जाती है, क्योंकि तुर्किक स्पीकिंग वहाँ पर बहुत सारे लोग, समुदाय, बहुत सारे राष्ट्र वहाँ पे तुर्किक स्पीकिंग है। तुर्किक भाषा से उनकी बहुत टर्किश तुर्क टर्की में जो भाषा बोली जाती है उससे बहुत मिलता जुलता है। तो इनके जो सवाल जो आता है इनका कि बिना टर्की के उनके वहाँ पैर रखने की कोई जगह नहीं है। कोई अफगानिस्तान तो बंद हो गया, सेंट्रल एशिया में नहीं जा सकते। ईरान सेंट्रल एशिया में प्लेयर है, ईरान तो बंद हो गया। तब टर्की ही बचता है एक मुल्क जिसके ज़रिए अमेरिका कुछ कुछ पत्ते खेल सकता है सेंट्रल एशिया की गेम में। तो ग्रेट गेम जिसे कहते हैं, उसमें कुछ पत्ते टर्की के ज़रिए।
तो अफगानिस्तान से वो वैसे ही वापस हो रहा है, दूसरे ढंग की चीज़ें चल रही हैं।
तो इसीलिए टर्की के साथ संबंध सुधारना उनके लिए थोड़ा ज़रूरी हो गया है। और टर्की को
फिर सीरिया का क्या होगा?
देखिए, सीरिया और टर्की का कॉन्ट्रडिक्शन तो बरकरार था। रशिया सीरिया का पक्ष ले रहा था, प्रोटेक्शन दे रहा था, ईरान उसको उसके साथ मिला मिला हुआ है। तो वहाँ तो टर्की के साथ उनका कॉन्ट्रडिक्शन था, इसके बावजूद टर्की नेटो के साथ उसका कॉन्ट्रडिक्शन था। रशिया से उन्होंने S four hundred missile system खरीद, एंटी मिसाइल सिस्टम खरीदा।
हाँ, और उसके बाद काफ़ी लग रहा था कि अमेरिका काफ़ी परेशान है कि रूस ने रूस से खरीदा उसने।
तो तो अब हमको देखना पड़ेगा, वो मैप अगर देखें तो साफ हो जाएगा कि टर्की टर्की की अहमियत अमेरिका के लिए क्या है, ख़ास तौर से अफगानिस्तान अफगानिस्तान छोड़ने के बाद।
तो आपका कहना है कि अफगानिस्तान इधर बंद हुआ, इधर ईरान से कोई ज़्यादा तब्दीली होने की संभावना नहीं है, तो उसमें दांव बिडेन और अमेरिका लगा रहे हैं तुर्की पर,
सेंट्रल एशिया, तुर्की पता कि सेंट्रल एशिया में वो प्ले कर पाएँ, क्योंकि सेंट्रल एशिया नहीं तो रशिया और चीन की इन्फ्लुएंस पे चला जाएगा। एक तरफ से ईरान है, एक तरफ रशिया है, एक तरफ चीन है। तो ये देखते हुए, उनका बेल्ट रोड इनिशिएटिव को देखते हुए वो चाहते हैं कि सेंट्रल एशिया में कुछ पिट्टू मिले, और वो पिट्टू डायरेक्टली मिलना मुश्किल है, इसीलिए टर्की का मदद की ज़रूरत है। ये उनकी सोच है कि इसीलिए वो टर्की के साथ सम...
सोच है। और ऐसे में जो पुतिन से मुलाकात की खबरें आ रही हैं, जो अलग अलग ढंग से इंटरनेशनल मीडिया में चीज़ें आ रही हैं, वो आप कैसे देखते हैं कि अमेरिका और पुतिन कहाँ खड़े हैं, क्या डायनामिक्स क्या है इनका इस समय?
देखिए, दो चीज़ें।
दोनों ही, हाँ दोनों ही, और वो भी तब जब दोनों ही सेंट्रल एशिया में पूरी आ, कोशिश कर रहे हैं अपना अपना दांव खेलने के लिए।
देखिए, चीन और रूस को कंटेन करने की स्ट्रैटेजी बरकरार रहेगी, इसीलिए नेटो का इन्होंने समिट किया, नेटो का मीटिंग किया, जी सेवन किया, European Union से मिले बिडेन, सब ये कहने के लिए कि रूस से आप अलग हो जाओ और चीन से आप अलग हो जाओ, हमारे साथ रहो। तो ये संदेश जो है उनको उन सबको दिया। और यही चीज़ जब पुतिन से बात करने गए तो इन चीज़ों पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये चीज़ें लगता है डिस्कशन से बाहर ही था, दोनों एक दूसरे को भाषण देने के भाषण दिया और कुछ नहीं हुआ।
हाँ, क्योंकि बताया जाता है, हाँ, क्योंकि पुतिन ने जी।
तो मिलने क्यों गए थे? सवाल तो ये है कि अगर यही करना तो मिलना क्यों था? तो एक तो है कि न्यूक्लियर जो इश्यूज है, और मेरे ख्याल से उसको अहमियत हमें देनी चाहिए, जो वेस्टर्न मीडिया नहीं दे रही है। उनको लगता है ये तो मामूली बात है। मुझ मैं लगता हूँ कि मुझे लगता है कि बहुत बड़ी बात है कि न्यूक्लियर जितने आर्म्स एग्रीमेंट थे करीब करीब सबसे ट्रंप विड्रॉ कर चुके थे। सिर्फ एक बच, बचा था जो आपका लार्जर एग्रीमेंट है, न्यूक्लियर वेपन्स कितना रखना है नहीं रखना है, वो सिर्फ बचा था और उसकी भी कोई नेगोशिएशंस नहीं हुआ था। बाइडन आते उसको एक्सटेंड कर दिया, एक साल मेरे ख्याल से एक्सटेंड कर दिया है। तो अब उसका नेगोशिएशन ज़रूरी है कि अगले दशक दो बीस साल हम कैसे न्यूक्लियर वेपन्स को हम कैसे देखते हैं, कितने न्यूक्लियर वेपन्स किसकी होनी चाहिए, उसकी, उसके बारे में क्या रूपरेखा निकलनी चाहिए। ख़ास तौर से जो नए किस्म के मिसाइल्स आने शुरू हुए हैं, हाइपरसोनिक मिसाइल्स जो रूस ने, चीन ने, अमेरिका ने भी बनाना शुरू किया, तो वो दुनिया के लिए बहुत बड़ा खतरा है। उस न्यूक्लियर आर्म्स रेस को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, ये बाइडेन समझते हैं। और ये पूरा
तो ये जो मुलाकातें हैं और जो चीन से भी मुलाकात की एक बात चल रही है, तो क्या आप ये सब
नहीं नहीं, चीन की बात अलग रखिए इस वक्त, ठीक है ना।
हम्म हम्म
चीन से मेन जो डिफरेंस है इकोनॉमिक लड़ाई, वो तो चलता रहेगा, पर यहाँ जो रशिया की जो पुतिन की जो मुलाकात है, मूलतः आर्म्स ट्रीटी की, न्यूक्लियर आर्म्स ट्रीटी की फिर बातचीत शुरू करने की घोषणा दोनों कर चुके हैं।
आर्थिक लड़ाई है, हम्म।
अब मैं समझता हूँ एक बहुत अहम चीज़ है दुनिया के लिए, क्योंकि दुनिया में न्यूक्लियर वेपन्स रहना और इस्तेमाल होना ये तो ह्यूमैनिटी के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। दूसरी बात, साइबर के जो ट्रीटी है, साइबर हैकिंग जो बहुत चर्चा में है, अमेरिका इस चीज़ को मानता नहीं है और अमेरिकन मीडिया भी इसको बताता नहीं है। सबसे बड़ा हैकर तो दुनिया में अमेरिका राष्ट्र है, यूएस, क्योंकि स्नोडेन रेवलेशंस में तो साफ है। तो पर रशिया और चीन दोनों यूनाइटेड नेशंस में लगातार ये कह रहे हैं कि साइबर वेपन्स को बैन कर देना चाहिए, क्योंकि राष्ट्र जब साइबर वेपन्स बनाता बाद 2000 4000 सॉफ्टवेयर लोगों को बिठा के, तो वो दुनिया के लिए खतरा है। अगर 10 क्रिमिनल्स कहीं बैठ के साइबर हैकिंग करे तो इतना खतरा नहीं है। और वाकई हम जानते हैं कि एनएसए के टूल्स आपका इंटरनेट में डंप कर दिया था एक ग्रुप ने, सब एनएसए के टूल्स पब्लिक डोमेन में है, और ये हैकर्स के लिए एक बहुत बड़ा एसेट बन गया कि उनको वो सॉफ्टवेयर मिल गया, कैसे कैसे चीज़ें की जाती है, अच्छी तरह की जाती है। तो ये चीज़ें अब लग रहा है ये भी बातचीत में आएगी, हालांकि इसमें बहुत दूरी है दोनों में। रशिया चाहता है कि साइबर वेपन्स ट्रीटी हो, अमेरिका इसको सिर्फ लिमिट करना चाहता है हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई हैक ना करे, और रशिया में कोई बैठा है तो उसको हमारे हाथ हवाले कर दी जाए। पुतिन ने बोला है हम जिसको हमारे खिलाफ करते हैं उसको हवाले कर दे, हमारे हवाले कर दे तो हम भी आपको हवाले कर देंगे, तो इक्वालिटी होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से इसमें दूरी काफ़ी है, पर न्यूक्लियर वेपन्स में मुझे लगता है कि कुछ अच्छे निष्कर्ष होने की संभावना है। देखनी पड़ेगी कैसे चलता है, क्योंकि जिसे कहते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशंस जो अमेरिका के है, they are hostage to their internal politics, अंदरूनी पॉलिटिक्स के वो एक हिसाब से हॉस्टेज है, तो वो देखना पड़ेगा कैसे निकलता है उससे।
कि वो बंधक बंधक कब तक रहते हैं, क्या होता है, वो पता चलेगा।
अब देखा है हमने, ट्रंप हो चाहे बाइडेन हो, कि अंदरूनी पॉलिटिक्स के शिकार बन जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा रशिया से, चीन से बातचीत करने की संभावना भी नहीं है। अगर होता भी है, चार साल बाद और एक ट्रंप आ जाएगा तो फिर निकल जाएगा। तो जैसे कहते हैं कि ट्रीटी बनाने का क्षमता और अमेरिका के पास नहीं है, क्योंकि जो भी प्रेसिडेंट ट्रीटी बनाता है, दूसरा प्रेसिडेंट आगे उसको खारिज कर देता है।
हम्म हम्म। और आपने बताया कि चीन से भी इसी संदर्भ में आर्थिक मामलों में बातचीत करने की तैयारी है या ये दूर की कौड़ी है अभी?
अभी मुझे लगता है दूर की कौड़ी है, बातचीत करेंगे शायद, क्योंकि बातचीत करने में कोई हर्ज नहीं है किसी को, पर उससे कुछ निकलने की संभावना मुझे दिख नहीं रहा है, क्योंकि अमेरिका का इकोनॉमिक वॉर जिसे कहते हैं, चाहे ईरान हो, चाहे रूस हो, चाहे बेलारूस हो जो रिसेंटली किया है, तो ये तो उनका चलता रहेगा। तो इसमें कोई मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ ऐसी सोच है कि इसको बढ़ाना अमेरिका के लिए लंबे अरसे के लिए उनको हानि पहुंचा सकती है, उनको ये नज़र नहीं आ रहा है। मैं समझता हूँ कि इसमें और एक दिन चर्चा करें, क्योंकि लंबा अरसे लंबे अरसे के लिए क्या इस तरह के एक तरफा सैंक्शंस दुनिया में चल सकती है नहीं, और उसका परिणाम क्या हो सकता है वो और एक दिन।
परिणाम एक आम, हाँ, आम जो व्यक्ति है उस पर कैसे असर पड़ता है देश पे कर, और ख़ासतौर से जो देश जहाँ पे कई अलग ढंग के प्रयोग चल रहे हैं, अर्थव्यवस्थाएं चल रही हैं। एक ज़रूरी चीज़ और कि इससे पहले हम अपनी वार्ता समाप्त करें, भारत के लिए बहुत ख़ास रहा पिछले कुछ सालों से, सात आठ सालों में इज़राइल। हमने हर बार अपने संदर्भ में इज़राइल का रेफरेंस सुना, बातचीत सुनी, वहाँ के नेतृत्व से भारतीय नेतृत्व की बहुत करीबी की खबरें रहीं, सामने देखा हमने, वहाँ तब्दीली आई। कैसे आप देख रहे हैं? और वो बहुत मतलब बहुत दिलचस्प कहानी है, थोड़ा सा उसके बारे में बताइए कि आप जो इज़राइल में हुआ है अंततः, मतलब लोगों ने सबने लिखा कि फाइनली चेंज हुआ, ये क्या हुआ वहाँ पर और इसका क्या इम्प्लीकेशंस इस पूरी पट्टी में पड़ेगा?
देखिए, इज़राइल का जो अंदरूनी पॉलिटिक्स है उसमें कोई ख़ास बदलाव नहीं हुआ। एक व्यक्ति जो कि तीन इलेक्शंस हारने के बाद भी सत्ता में था, वो सब कंबाइन करके उसको निकाल दिया और अब को उसके खिलाफ करप्शन चार्जेस है, करप्शन चार्ज वो फेस करेगा तो शायद और और वो चुनाव लड़ने के लिए सक्षम नहीं होगा। तो दूसरे पार्टियों के लिए Netanyahu को जाना बहुत ज़रूरी था। तो एक टेम्पररी अलायंस है, लंबे अरसे के लिए अलायंस मैं इसको नहीं समझता हूँ। अंदरूनी पॉलिटिक्स पे
क्योंकि हमने पिछली बार आपसे जब चर्चा की थी तब उस समय पूरा का पूरा हमले का वातावरण बना हुआ था, गाज़ा पर निशाने थे, और उसमें भी आपने भी कहा था और ये बात सामने आई थी कि अपनी सत्ता बचाने के लिए Netanyahu क्या कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि वो कारगर नहीं साबित हुआ?
कारगर नहीं साबित हुआ, लोग उससे बहुत परेशान थे। दूसरे पार्टीज़ के सब नेतृत्व ने कहा ये तो अपने उल्लू सीधा करने के लिए कर रहा है ये जंग, तो उसको निकालना ज़रूरी है। पर गाज़ा पर रवैया नहीं बदलेगा, पैलेस्टीनियंस पर रवैया नहीं बदलेगा, और ये जो वेस्ट बैंक को कब्जा करना, हज़म करने की कोशिश है, जारी रहेगा। ये तो मान के चलना चाहिए, इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। आप कह रहे थे हिंदुस्तान में और वेस्ट एशिया में क्या संभावनाएं हैं। इज़रायल की भूमिका धीरे धीरे वेस्ट एशियन मुल्कों में जो लग रहा था बढ़ सकता है, वो धीरे धीरे कम हुआ है फिर से, क्योंकि ये गाज़ा की जो आक्रमण हुआ है, इस शुरुआत हुई थी, आप आपको याद होगा, जेरूसलम से। जेरूसलम से जो शुरुआत हुआ, इसके बाद वेस्ट एशिया में उसका इज़रायल का पक्ष लेना बहुत मुश्किल है। तो सऊदी अरेबिया हो, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हो, <clears throat> इस वक्त उस इस इस वक्त वो उनके करीब नहीं और जा सकते। तो जहाँ यथास्थिति है वहाँ यथास्थिति रहेगा। पर इज़रायल का जो ईरान को कंटेन करने का, ईरान को धमकियाँ देना कि हम न्यूक्लियर अटैक भी कर सकते हैं, ये भी कुछ भी, all wep all weapons are on the table kind of जो स्टेटमेंट आती है, इससे देखना पड़ेगा कि इज़रायल क्या करता है, क्योंकि ईरान के साथ वो टेंशन बना है और ये जो जे सी पी ओ ए के फिर ईरान की वापसी की संभावना, अमेरिका की वापसी की संभावना है, उसको बंद करने के लिए बहुत सारे कदम इज़रायल उठा रहा है। अटैक करना जहाज़ों पे, उनका न्यूक्लियर प्लांट में आग लगा लगा देना, ये सब कर रहा है, सबोटाज अलग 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 तरीके से कर रहा है। पर इज़रायल की पास इतने गुट्टी है नहीं खेलने के लिए, तो मुझे लगता है कि वेस्ट एशिया में इज़रायल धीरे धीरे अलग होता जाएगा, ख़ास तौर से पैलेस्टाइन फिर दुनिया के सामने इशू बन के आ गया है। तो ये ये सवाल जो पैलेस्टाइन लोग भूल जाएंगे, इसीलिए वेस्ट एशिया में इज़रायल एक बहुत बड़ा प्लेयर बन सकता, मुझे नहीं लगता ये संभावना है। और ये चाहे Netanyahu हो, चाहे नफ्ताली बेनेट हो, चाहे उसका और जो प्राइम मिनिस्टर बनने के दावेदार हैं यार लपिड हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, ये तो बरकरार रहेगा। इसमें इज़रायल की कंटिन्यूटी है। हमारा, आपने भारतवर्ष से शुरू किया था, भारतवर्ष से शुरू किया था सवाल, सवाल है हम इज़रायल के साथ जाके एक हिसाब से एक बहुत ही एक छोटा प्लेयर, चाहे उसके पास न्यूक्लियर पावर हो, पर आर्थिक रूप में और लोगों की संख्या अगर देखें तो उस पर बहुत छोटा प्लेयर है, वो अमेरिका के साथ मिला हुआ है, वेस्टर्न नेटो पावर्स के साथ मिला हुआ है, इसीलिए उसका ताकत है, पर अदरवाइज उसका वेस्ट एशिया में ख़ास रोल होना नहीं चाहिए। तो हमारा एक बहुत बड़ा स्टेक है वेस्ट एशिया में, बहुत बड़ा मार्केट है हमारे लिए, बहुत सारे लोग हमारे वहाँ जाते हैं। हम समझते हैं कि इज़रायल के साथ जाके, मैं समझता हूँ इज़रायल के साथ जाके हम अपना लॉन्ग टर्म जो इंटरेस्ट है उससे हम हम उसका नज़र, हम नज़रअंदाज नज़रअंदाज कर रहे हैं और हमारे लिए नुकसानदायक होगा। अब ईरान के साथ भी हमने जो हमारे लेन देन थी, हमने अमेरिका के प्रेशर से हम अलग कर लिया।
इतना इतना ज़्यादा हम्म।
तो ईरान एक प्लेयर है सेंट्रल एशिया में, अफ़गानिस्तान में, हमारे तो उस तरह से अफ़गानिस्तान से कोई बॉर्डर भी नहीं है। तो हम वेस्ट एशिया हो, सेंट्रल एशिया हो, इसमें हम प्लेयर नहीं बन बन सकते हैं, क्योंकि हम इज़राइल के साथ जा रहे हैं और किसी मुल्कों के साथ उस तरह के हमारे संबंध नहीं है। और सेंट्रल एशिया में हमारा तो उसमें कोई प्लेयर हमारे साथ है नहीं जिसके साथ ज़रिए हम जा सकते हैं, और हमारा कोई डायरेक्ट बॉर्डर तो है नहीं अफ़गानिस्तान से या सेंट्रल एशिया से। तो मैं समझता हूँ हम साउथ एशिया तक ही अपने आप को सीमित कर लिए। आपको याद होगा जब हम नए आज़ादी हमें नया मिला मिला ही था, तब भारतवर्ष एक इंटरनेशनल प्लेयर के रूप में था। आपका कोरियन वॉर में इंडिया का एक भूमिका था। अब हमारा इतने साल होने के बाद, आर्थिक विकास होने के बाद हम सिकुड़ गए हैं।
फिर हम सिकुड़ गए।
हम एक तरफ से क्वाड का एक पार्ट माने जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया, हिंदुस्तान कोई बराबरी की सवाल ही नहीं है। तो अमेरिका के साथ बन के हम यूरेशियन जो लैंड मास है वहाँ से हम हट रहे हैं, और ये इंडो पैसिफिक कह के आप साउथ ईस्ट एशिया में भी प्लेयर नहीं बन सकते। तो हमारा जो जो राजनीतिक इंटरनेशनल दायरा है, मुझे तो लगता है सिकुड़ता जा रहा है।
तो मुझे लगता है कि ये बहुत अहम है दो तीन चीज़ें जो आपने रखी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भी परिवर्तन हो रहे हैं, चाहे वो सत्ता में परिवर्तन हो रहे हो, चाहे भेंट मुलाकात हो रही हो, उनके पीछे की कहानियाँ अलग हैं। और सिर्फ नेतृत्व बदलने से उस राष्ट्र की, उस देश की नीतियों में तब्दीली हो जाए, ऐसी खुशफहमी भी पालना दुरुस्त नहीं है। परिवर्तन निश्चित तौर पे दूसरे ढंग से एक रिफ्लेक्ट होते हैं। और भारत से जो उनका रिश्ता है कि हम अपने देश से खड़े होके भारत के नक्शे को देखते हुए सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया, यहाँ से जो हमारे रिश्ते हैं, इन्हें हम कैसे देख सकते हैं, और अमेरिका, पुतिन और चाइना के बीच की जो मोहब्बतें हैं, जो संघर्ष है, इन्हें हम कैसे देखें, कैसे समझें और कैसे प्लेस करें, मुझे लगता है ये हम सबके लिए आज के दौर में बहुत ज़रूरी है।